हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दो चरों वाले रैखिक समीकरण के युग्म का हल ज्ञात करने के निम्न विधि हैं: ग्राफ विधि, विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि, वज्रगुण विधि। इन चारों विधियों में से हम ग्राफ विधि बता रहे हैं। तो ग्राफ विधि हम पिछले वीडियो में आपको बताए थे। ये जो प्रश्न है ना, इस प्रश्न का हल हमने पिछले वीडियो में आपको हल करके बताया था कि निम्नलिखित रैखिक समीकरण युग्मों को आलेखी या ग्राफ विधि से हल कीजिए और कह रहा वाई अक्ष से घिरे भाग को छायांकित करें एवं जो रेखाएँ आपस में काटती हैं उस बिंदु का निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए। तो देखिए, इसमें क्या होता है कि समीकरण पहले से दिया है, समीकरण क्या है, पहले से दिया है, और इन समीकरणों में चाहे y का मान चाहे x का मान निकाल कर हम एक टेबल बनाते हैं। इसी प्रकार समीकरण दो में हम लोग क्या करते हैं, या तो x या तो y का मान निकाल कर क्या बनाते हैं, टेबल। अब इस टेबल के द्वारा जो निर्देशांक प्राप्त हुआ है, इन निर्देशांकों के द्वारा हम क्या करते हैं, ग्राफ पेपर पर दर्शाकर उसका हम क्या करते हैं, ग्राफ विधि से हल कर लेते हैं। लेकिन अब समस्या ये आती है, ये आती है कि अब जो ये जो अब तक हमने समीकरण दिया था तो ग्राफ बनाया था, लेकिन अब हमें शाब्दिक प्रश्न मिलेगा और शाब्दिक प्रश्न के द्वारा हमें समीकरण बनाना होगा। क्या बनाना होगा? समीकरण बनाना होगा। तो देखिए, इसको बोला जाता है एक क्रिकेट टीम के कोच ने तीन बल्ले तथा छह बाल उनतालीस सौ रुपये में खरीदी, बाद में उसने एक बल्ला तथा दो बाल तेरह सौ रुपये में खरीदी। तो हल को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूप में क्या कीजिए, व्यक्त कीजिए। तो देखिए, इस शाब्दिक प्रश्न इसको बोला जाता है, शब्द में लिखा गया, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो शाब्दिक प्रश्न से अब हमें समीकरण बनाना होगा और आप इसके पहले समीकरण पहले से दिया था और उस समीकरण देने के बाद आप ग्राफ पेपर पर दर्शाते थे, लेकिन अब हमें शाब्दिक प्रश्न मिलेगा सब, और शाब्दिक प्रश्न के बाद क्या बनाना होगा, समीकरण बनाना। तो देखिए, इन शाब्दिक प्रश्नों का कैसे हम समीकरण बनाते हैं। लिखा है एक क्रिकेट टीम के कोच ने तीन बल्ला, बस आप ऐसे तीन बल्ला लिख दीजिए। कितना गेंद है, छह गेंद हो गया। कितने रुपए में, उनतालीस सौ रुपए में। तो क्या ये समीकरण बना? नहीं बनाना। तो समीकरण बनाने के लिए हमें बोला गया था कि यक्स और वाई दो चर होना चाहिए, वो दोनों चर या तो जोड़ा जाए या तो घटाया जाए। तो ये तो प्रश्न हमारा बताएगा कि हाँ जोड़ा जाए कि घटाया जाए। तो आप मार्केट में जाइए और मार्केट में जाने के बाद तीन बैट खरीदिए और छः गेंद खरीदिए, इन दोनों का दाम कितना हो रहा है, उनतालीस सौ। तो दोनों का तो मतलब प्लस होगा, क्या होगा, प्लस होगा। तो तीन बल्ला और प्लस छः गेंद बराबर कितने रुपए में, उनतालीस सौ रुपये में हो रहा है। तो क्या यहाँ पर इस तरह से आपका समीकरण बनेगा? नहीं बनेगा। तो यहाँ पर हम देखिए तीन बल्ला हो गया और ये जो बल्ला है ना, इस बल्ले को हम मान लेते हैं यक्स। क्या मान लेते हैं, यक्स प्लस छः गेंद को क्या मान लीजिए, वाई। अब यहाँ आपका मिल गया तीन यक्स प्लस छः वाई बराबर उनतालीस सौ रुपया मिल गया। तो यहाँ बन गया तीन यक्स प्लस छः वाई बराबर उनतालीस सौ, ये बन गया समीकरण। देखिए समीकरण बनाने आ गया ना आपको। अब इसे और छोटा कर सकते हैं। तो देखिए तीन यक्स प्लस छः वाई, इन दोनों में अगर हम तीन कॉमन ले लेते हैं तो हमारा तीन से तीन कट जाएगा, बचेगा यक्स प्लस तीन दूना छः, दो वाई बराबर हो गया उनतालीस सौ। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर तीन से अगर उनतालीस सौ को काटेंगे तो यहाँ से कटेगा तीन एक कम तीन, तो यहाँ हो जाएगा तीन एक कम तीन और तीन त्रिका नौ, कट के कितना आया? तेरह सौ आया। तो यहाँ अगला समीकरण बन गया यक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ। तो ये बन गया समीकरण नंबर क्या बन गया? एक बन गया। समीकरण क्या बन गया? एक। अब इसी तरह हम क्या करेंगे, समीकरण एक जब बन गया ना, अब हमारा इसी में दूसरा शर्त क्या कह रहा, ध्यान दीजिएगा, दूसरा शर्त है इसमें, अच्छे से देखिएगा। ये हो गया पहला पॉइंट, ठीक। दूसरा पॉइंट कह रहा है इसी प्रश्न में कि बाद में उसने एक बल्ला, कितना बल्ला बोला है? एक बल्ला। कितना बाल है? दो बाल है। कितने रुपए में? तेरह सौ में हो गया। कितने में हो गया? तेरह सौ में हो गया। अब ये ध्यान देना है, हमने बल्ला को क्या माना है? यक्स माना है। तो यहाँ हो जाएगा वन यक्स, तेरह सौ में खरीदा तो प्लस रहेगा, यहाँ बराबर रहेगा तो प्लस हो गया दो। बाल को क्या माने हैं? वाई माने हैं, तो हो जाएगा दो, दो वाई बराबर तेरह सौ। तो यहाँ समीकरण क्या निकल के आपका आया? यहाँ समीकरण निकल के आया आपका यक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ। ये बन गया समीकरण नंबर टू। समीकरण नंबर क्या बन गया? टू। अब समीकरण एक और समीकरण दो आपका तैयार हो गया, आ गया ना। और इसके पहले जब आप ग्राफ पेपर पढ़ रहे थे तो पहले से समीकरण दिया रहता था, लेकिन यहाँ पर आपका समीकरण क्या है, बनाना पड़ा है। तो यहाँ पर देखिए शब्द में लिखा था और इन शब्दों की सहायता से आपने समीकरण एक और समीकरण दो क्या किया, प्राप्त कर लिया। अब हमसे करा बीजगणितीय, तो बीजगणितीय तो हो गया, करा ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए, तो ज्यामितीय रूप में चलिए व्यक्त किया जाए। तो ज्यामितीय रूप में कैसे व्यक्त करेंगे, आपको पता होगा कि ये जो समीकरण एक है ना, इस समीकरण एक को में हम क्या करेंगे, जैसे पढ़े हैं पहले ज्यामिति बनाने के लिए, तो या तो यक्स का मान निकालो या तो वाई का। तो हम निकालने जा रहे हैं यहाँ पर, ये हो गया आपका बीजगणितीय रूप।
ठीक, अब हम चलेंगे ज्यामितीय रूप में। किस रूप में चलेंगे? ज्यामितीय रूप। तो ज्यामितीय रूप में सबसे पहले हम क्या करेंगे, या तो यक्स का निकालेंगे या तो वाई का। तो हम निकालने जा रहे हैं यक्स का, तो हो जाएगा यक्स बराबर तेरह सौ। ये जो प्लस टू वाई है ना, इधर आएगा तो क्या बनेगा, माइनस टू वाई बन गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर टेबल बनाएंगे। क्या बनाएंगे, टेबल। तो देखिए टेबल इस तरह आपका बनेगा, अच्छे से देखते चलिए, सब आता जाएगा। ये लीजिए बन गया आपका, हो गया, हो गया ना। तो यहाँ पर हमने x बराबर तेरह सौ प्लस टू वाई इधर आएगा, क्या बनेगा, माइनस टू वाई बन गया। तो एक ब्रैकेट में रखिए x, एक में रखिए ओ वाई, हो गया ना। अब हमें y के जगह पे मान रखना है और x का मान प्राप्त करना है। तो यहाँ y है ना, तो y के जगह पर हम कितना रख दें, तो ध्यान दीजिए y के जगह पर हमको मान रखना है तो रफ कार्य करना है। तो हमने आपको सिखाया पहले से भी था तो कैसे रखना है। तो यहाँ ध्यान दीजिए आप लोग, यहाँ लिखा हुआ है आपका x बराबर तेरह सौ माइनस टू वाई, तो x बराबर तेरह सौ और माइनस दो गुणे, अगर यहाँ पर छः सौ आप रखते हैं x के y की जगह पर, तो तेरह सौ माइनस छः दूना बारह सौ, तो x बराबर कितना निकल कर आया, सौ निकल कर आया। कितना आया, सौ। तो y के जगह पे कितना मान रखे हो, y के जगह पर छः सौ। तो यहाँ देखिए रखिए y के जगह पर छः सौ लिखेंगे, कितना लिखेंगे, छः सौ। तो x का वैल्यू कितना आएगा, सौ आएगा। कितना आएगा, सौ। अब हम इसी तरह y के जगह पर अगर पाँच सौ रख दें, कितना रख दें, पाँच सौ, तो कितना आएगा, पाँच दूना दस, तो तेरह सौ में से एक हज़ार घटेगा तो आएगा कितना, तीन सौ। तो कितना वैल्यू रखे हैं आप, पाँच सौ रखेंगे y के जगह पर, तो पाँच दूना दस, तेरह सौ में से एक हज़ार घटेगा तो कितना आएगा, तीन सौ आएगा। तो इस तरह हमने क्या किया, समीकरण एक का टेबल बना लिया, बन गया ना। अब टेबल बनाने के बाद हम चलेंगे समीकरण नंबर किस पर, दो पर चलेंगे। तो समीकरण दो आपका क्या है, ध्यान दीजिएगा। समीकरण दो यहाँ पर है x प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ, सेम वही कंडीशन है, सेम वही मान है, बिल्कुल हैरान नहीं होइएगा, सेम वही मान है।
बस हो गया। यहाँ पर आप यक्स लिखिए, यहाँ पर क्या लिखिए, वाई लिखिए। तो जो यहाँ पर हुआ है तो यहाँ पर भी देखिए एक्स प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ दिया, तो इसमें भी वही हाल है, एक्स बराबर तेरह सौ माइनस टू वाई हो गया। तो वही मान रखेंगे तो वही मान निकल के आएगा। तो चलिए क्या करना, वही मान रख दीजिए। तो छः सौ रखेंगे तो कितना निकल के आएगा, सौ। पाँच सौ रखेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ आएगा। तो सेम आ रहा है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, डरने की कोई बात नहीं। ऐसा आप मान रखिएगा, न तो कटने पे दशमलव आए और ना तो भिन्न आए, ऐसा अंक रखो जो पूर्णांक में है। देखो हमने आराम से रखा, छः सौ रखा सौ निकला, पाँच सौ रखा तो कितना निकला, तीन सौ। अब इस तरह से मेरा टेबल क्या हुआ, तैयार हुआ। अब इस टेबल की सहायता से हम क्या करेंगे, ग्राफ पेपर पर चित्र बनाएंगे। तो ग्राफ पेपर पर चलिए खींचा जाए, ग्राफ पेपर ले लेते हैं और ग्राफ पेपर पे बनाना शुरू करते हैं। चलिए अब ये रहा ग्राफ पेपर। अब इस ग्राफ पेपर पे हमें अपने समीकरण के अनुसार क्या करना है, हल करना है, है ना। तो चलिए हल किया जाए। अब हम ज्यामितीय रूप में इसको क्या करेंगे, हल करेंगे। तो देखिए टेबल जो मेरा बना था, यहाँ 100 और 600 है, 300 और क्या है, 500 है। तो हमने क्या किया, ग्राफ पेपर पर देखिए ये सब एक है वाई एच और एक क्या है यक्स अक्ष, ये दो परस्पर लंबवत रेखा इसे खींच लिया ग्राफ पेपर पर। और यहाँ पर देखिए एक खाना बराबर जो है 100 के बराबर है, कितने के बराबर है, 100 के। तो यहाँ नीचे हम लिख देते हैं कि एक जो खाना है, एक खाना बराबर कितना है, 100 है। मतलब जो एक खाना वो 100 के क्या है, बराबर है। तो 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 और 800। ऐसे आपको यक्स अक्ष पर 100, 200, 300, 400, 500, 600 और क्या है, 7 और 800 है। तो चलिए पहले क्या दिया है इसके निर्देशांक के अनुसार, यक्स में कितना है, 100 है और वाई में कितना है, 600 है। तो इसका निर्देशांक होगा 100 कामा छः सौ, है ना। तो यक्स है फिर क्या है, वाई है। तो पहले यक्स चलेंगे, तो यक्स बराबर कितना चलेंगे, 100। तो देखिए यक्स बराबर हमने 100 चला। अब यहीं से हमें वाई का मान कितना है, 600, तो यहीं से ऊपर 600 चलेंगे, कितना चलेंगे, 600। तो देखिए 600 यहाँ पर है, ये ऐसे ऐसे डॉट डॉट कर देंगे तो आसान हो जाएगा आपको समझने में। तो देखिए ये हो गया आपका, कितना मिल गया आपको, यहाँ मिला आपको कितना, सौ कामा कितना मिला? छह सौ मिला। आगे समझ में? दूसरा वाला कितना दिया है? दूसरा वाला दिया है तीन सौ कामा पाँच सौ दिया है। तो यहाँ x का वैल्यू कितना है? तीन सौ। तो x का वैल्यू तीन सौ हो गया। और y का मान कितना है? पाँच सौ। तो यहाँ पर देखिए x बराबर जब तीन सौ चले तो y बराबर कितना चलेंगे? पाँच सौ चलेंगे। कितना चलेंगे? पाँच सौ। तो देखिए यहाँ पर हमने x पर तीन चार तीन सौ पे चला और यहाँ पर y का मान कितना है? पाँच सौ है। देखिए x बराबर तीन सौ हुआ और ऊपर कितना जाएँगे? पाँच सौ पे जाएँगे। ये मिल गया आपका बिंदु। तो ये कितना हो गया आपका? यहाँ हो गया तीन सौ कामा पाँच सौ। ये हो गया आपका समीकरण एक का जो टेबल बना था, उस टेबल के अनुसार हमने निर्देशांक इस ज्यामिति आकृति पर क्या किया? दर्शा दिया। अब हम चलते हैं समीकरण दो अर्थात टेबल पर दो। तो टेबल दो देखिए कैसा है। ये देखिए टेबल टू है। टेबल टू में भी देखिए सौ और छः सौ है और तीन सौ और पाँच सौ है, तो सेम ही होगा। तो देखिए सौ चलेंगे, फिर छः सौ चलेंगे, फिर तीन सौ है तो तीन सौ यक्स है, फिर उसके बाद पाँच सौ है, तो दोनों उसी बिंदु पर फिर आ रहा है। तो उसी बिंदु पर आया। देखिए मैं इस बार लाल कलर से इसी कर दे रहा हूँ, कर दिया ना, सेम है। अब इन दोनों बिंदुओं से हम क्या खींचेंगे, एक रेखा खींचेंगे। अब रेखा खींचिए इसको, ये ऐसे देखिए खींचा जा रहा है। ये हमने क्या खींच दिया, रेखा खींच दिया। अब यहाँ पर समीकरण एक का भी यही रेखा है और समीकरण दो का भी यही रेखा है। तो समीकरण एक इसी में एल वन भी है और इसी में क्या है, एल टू भी है। तो समीकरण एक का भी यही रेखा बनेगा और समीकरण दो का, तो इसलिए इसको बोला जाएगा संपाती। क्या बोला जाएगा, संपाती बोला जाएगा। ठीक, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो ये जो सवाल दिया गया था, इस सवाल का ज्यामितीय रूप में क्या बनेगा, क्योंकि जब एक ही बिंदु पर दो रेखाएँ आपस में ऊपर और नीचे हो रहे हैं तो वहाँ पर उसको बोला जाता है संपाती। क्या बोला जाएगा, संपाती। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, क्लियर हो गया ना। तो हमने समीकरण एक और समीकरण दो का आलेखी रेखा खींचा और आलेखी रेखा जब खींचा तो मुझे पता चला कि यह दोनों के दोनों क्या है, संपाती रेखा। कैसा रेखा है, संपाती रेखा है। तो इस तरह हमने क्या किया, कुछ शाब्दिक प्रश्न जो सम वर्ड्स प्रॉब्लम था उसको मैंने आसानी से आपको समझा दिया। इसी प्रकार अब हम सवाल नंबर टू पर चलेंगे। सवाल नंबर टू भी आपका वही है, सम वर्ड्स प्रॉब्लम्स है, मतलब कुछ शाब्दिक प्रश्न है। इस शाब्दिक प्रश्न से आपको समीकरण बनाना है, दो चरों वाला रैखिक समीकरण। तो चलिए देखिए, लिखा दो किलोग्राम सेब, बस कुछ नहीं करना, आप ऐसे आराम से लिखिए, दो किलोग्राम क्या है आपका? सेब है। उसके बाद एक किलोग्राम एक किलोग्राम अंगूर है। क्या है? अंगूर। ये दोनों मिलकर कितने रुपए में है? किसी दिन कितना रुपये में था? एक सौ साठ रुपये में था। ध्यान ध्यान सुनिएगा, दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर कितने रुपए में था? एक सौ साठ रुपए में था। यहाँ तक हो गया, समझ में आ गया। लेकिन हमें क्या यहाँ पर कहा गया है, बीजगणितीय भाषा में, तो बीजगणितीय में यक्स और वाई का नाम लेना ही लेना पड़ेगा, उसका प्रयोग करना ही पड़ेगा। तो दो किलोग्राम सेब है तो दो तो ऐसे रहेगा, ये जो सेब है ना, तो सेब को मान लीजिए आप लोग यक्स, क्लियर हो गया। एक है अंगूर को मान लीजिए वाई, तो हो गया दो यक्स प्लस एक वाई बराबर एक सौ साठ हो गया। आया समझ में ना? तो यही लिखा था दो किलोग्राम सेब और एक किलोग्राम अंगूर का मूल्य जो है एक सौ साठ रुपया था। तो सेब और अंगूर दोनों मिलकर, तो मिलने का मतलब प्लस कितने का? एक सौ साठ रुपये का आया। तो सेब को मान लिए आपने यक्स और अंगूर को मान लिया आपने वाई। तो यहाँ समीकरण क्या निकल के आया? समीकरण आपका बनकर आया दो यक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ। समीकरण बन गया एक। क्लियर समझ में आ गया? इसी तरह अब दी, दिया है एक महीने एक महीने बाद चार किलोग्राम सेब तथा दो किलोग्राम अंगूर का दाम कितना रुपया हो गया है? तीन सौ रुपया हो जाता है। कितना रुपया हो जाता है? तीन सौ रुपया हो जाता है। इसको देखिए, यहाँ लिखा है एक महीने के बाद चार किलोग्राम सेब, कितना सेब है? चार किलोग्राम सेब। और कितना किलोग्राम अंगूर है? दो किलोग्राम अंगूर। कितने रुपए में हो जाता है? तीन सौ में होता है। तो चार किलोग्राम सेब और दो किलोग्राम अंगूर ये दोनों मिलकर, तो मिलने का मतलब प्लस कितने रुपए में? तीन सौ रुपए में। तो देखिए चार हो जाएगा। सेब को आपने क्या माना है? यक्स माना, प्लस दो हो गया और अंगूर को आपने वाई माना, तो यहाँ हो गया आपका चार यक्स प्लस टू वाई बराबर तीन सौ। ये बन गया समीकरण नंबर आपका दो। इस तरह हमने क्या किया, शाब्दिक प्रश्न से क्या बना लिया, समीकरण बना लिया। लेकिन इस समीकरण में देखिए और इसको छोटा करने के लिए आप कॉमन ले सकते हैं। तो इसमें दो कॉमन लेंगे तो दो दूना चार, दो यक्स आएगा, प्लस दो से दो कट जाएगा तो आएगा वाई बराबर हो गया तीन सौ। अब यहाँ से दो से काटेंगे तीन सौ को तो आएगा डेढ़ सौ। कितना आएगा? डेढ़ सौ, मतलब एक सौ पचास। तो समीकरण बना दो यक्स प्लस वाई बराबर एक सौ पचास। समीकरण बन गया आपका दो। क्लियर समझ में आ गया ना? अब जो ये प्रॉब्लम था शाब्दिक प्रश्न का, कुछ शब्दों का शाब्दिक प्रश्न का जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम देखिए समीकरण में आपका निकल कर आ गया। तो इसको बोला जाता है शाब्दिक प्रश्न, और इस शाब्दिक प्रश्न से हमने क्या बना दिया, दो चरों वाला रैखिक समीकरण युग्म। आपसे पूछा था बीजगणितीय, तो देखिए बीजगणितीय के रूप में आ गया। लेकिन अब करा ज्यामितीय रूप में, तो ज्यामितीय रूप में आपको बताया गया बार बार कि ज्यामितीय रूप में जब जब पूछेगा आलेखी रूप में या ग्राफी रूप में, तो हमें क्या करना होता है कि दोनों समीकरणों से दो दो टेबल बनाना होता है। तो समीकरण से टेबल कब बनेगा, या तो आप यक्स का मान निकालो या तो वाई का। तो चलिए अब हम इसको ज्यामितीय रूप में लगाने जा रहे हैं। तो देखिए दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ है, तो इसको अगर ज्यामिति में जब आप लगाएंगे, किस में लगाएंगे, ज्यामिति में, यहाँ छोटा लिख दिया गया ज्यामिति में, तो कैसे लगेगा ध्यान दिए, दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ है। जब जब आपसे ज्यामिति पूछेगा तो या तो एक्स का मान निकालो या तो वाई का। तो यहाँ देखिए हम वाई का निकालेंगे तो वाई बराबर एक सौ साठ है और ये प्लस टू एक्स इधर आएगा माइनस टू एक्स हो गया ना। अब इस y बराबर एक सौ साठ माइनस टू एक्स से आपका टेबल आसानी से बन जाएगा। तो देखिए टेबल कैसे बनेगा, आराम से देखिए। ये यहाँ पर हम ऐसे ये बन गया आपका टेबल, हम्म, टेबल बन गया। अब इस टेबल में हमें क्या करना है, यक्स के जगह पर मान रखना है, y का मान निकालना है। तो यक्स हो गया और y हो गया। चलिए यक्स की जगह पर क्या मान रखें, तो मैं आपको बहुत पहले बताया था, ऐसा मान रखेंगे जिससे आपका हल होने पे छोटा सा छोटा मान आए। क्या मान आए, छोटा मान आए। तो देखिए हम यहाँ पर अगर हल करेंगे तो हल करने पे आपका निकल के देखिए क्या आ रहा है, ध्यान दीजिएगा अच्छे से। यहाँ पर दिया है y बराबर 160 माइनस टू एक्स, तो y बराबर 160 माइनस दो गुणे, अगर यहाँ हम x के जगह पर 80 रख देते हैं तो y बराबर 160 माइनस आठ दूना सोलह, कितना होगा 160। तो y बराबर 160 में से 160 घटेगा, कितना आया, शून्य आया। क्या रखने पाया, x के जगह पर 80, तो यहाँ x के जगह पर 80 होगा तो y का मान क्या आएगा, शून्य आएगा। आया ना समझ में। इसी तरह आप फिर x के जगह पर कोई मान दूसरा रख दीजिए, तो अगर हम यहाँ पर y बराबर 160 माइनस दो गुणे अस्सी के जगह पे 70 रख दें तो y बराबर 160 माइनस सात दूना चौदह एक सौ चालीस, तो y बराबर कितना आएगा, 20 आएगा। कितना आएगा, 20। तो हमने क्या रखा, यहाँ x के जगह पे 70 रखा तो y का मान कितना आया, 20 आया। आ गया ना, देखिए आराम से छोटा मान में आ गया।
ठीक, ऐसा अंक रखिए जिससे आपका छोटा सा छोटा मान निकल कर आए, है ना। तो समझ में आ गया। तो समीकरण एक का हमने टेबल बना लिया। अब हम चलते हैं समीकरण नंबर जो दो बना है, इस समीकरण दो का टेबल बनाने। तो देखिए समीकरण दो का टेबल भी इसी प्रकार बनेगा। तो देखिए सबसे पहले या तो यक्स का निकालो या तो वाई, यहाँ हम भी वाई का निकालेंगे। वाई बराबर 150 माइनस ये प्लस टू एक्स इधर जाएगा, माइनस टू एक्स आया, बन गया ना। अब यहाँ पर आप टेबल बना लीजिए, क्या बना लीजिए, टेबल बना लीजिए, लीजिए हो गया ना। इसमें आप एक में यक्स करिए, एक में वाई करिए। यहाँ यक्स का वैल्यू रखिए, वाई का मान निकल जाएगा। क्या यहाँ रखा जाए, सोच कर बताइए क्या रखा जाए, छोटा सा छोटा निकले। तो देखिए यहाँ यक्स की जगह पर अगर हम क्या रख देते हैं, साठ रख दीजिए या सत्तर रख दीजिए, तब भी आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम यक्स के जगह पर सत्तर रखते हैं, यक्स के जगह पर सत्तर, तो सात दूना चौदह होगा, या मतलब एक सौ चालीस, एक सौ पचास में से एक सौ चालीस घटेगा कितना आएगा, दस आएगा, आएगा ना। फिर इसी प्रकार अगर हम अस्सी रखते हैं तो माइनस में आ जाएगा। तो माइनस में क्या करने के लिए प्लस में ही कर लीजिए। तो यहाँ पर अब की बार हम रखेंगे कितना, साठ, तो कितना रखेंगे साठ, तो साठ दूना एक सौ बीस होगा, तो एक सौ पचास में से एक सौ बीस घटेगा तो आएगा कितना, तीस। इस तरह हमने क्या किया, दोनों समीकरणों का टेबल निकाल लिया। तो दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ और दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ पचास, ये तो होगा बीज गणिती आपका। लेकिन आपसे करा ज्यामिति, तो ज्यामिति में क्या करना है, इसी समीकरण में से या तो y का मान निकालो या तो x, तो y का मान निकाल के टेबल बना लीजिए। इसी प्रकार इसमें भी y का मान निकाल के टेबल बना लीजिए। अब टेबल मेरा क्या हो गया, तैयार हो गया। अब इसका निर्देशांक कितना मिला, इसका निर्देशांक मिला अस्सी कामा शून्य, इसका निर्देशांक सत्तर कामा बीस, इसका निर्देशांक सत्तर कामा दस और इसका आएगा साठ कामा तीस। इस तरह हमने निर्देशांक पा लिया। अब इस निर्देशांक के बाद हमें क्या बनाना है, ग्राफ पेपर पर दर्शाना है। देखिए ग्राफ पेपर पे वैसे दर्शाना है। यहाँ x बराबर अस्सी है और y बराबर क्या है, शून्य है। तो पहले x होता है फिर क्या होता है, y। तो यहाँ देखिए हमने क्या किया है, ये जो एक खाना है ना, तो एक खाना बराबर दस के बराबर है, एक खाना बराबर कितना, दस है। तो हमने दस से अंतर अंतर पे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ हो गया ना। अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि हमें x बराबर अस्सी है, तो यहाँ पर देखिए x वाला ही है, तो x बराबर कितना है, अस्सी है। उसके बाद y बराबर कितना है, शून्य है।
ये यक्स का मान है और ये किसका है, y का। तो यक्स बराबर अस्सी, पहले अस्सी चलिए, अस्सी चले, y बराबर शून्य, तो शून्य चलेगा नहीं, इसी पर रहेगा। तो ये हो गया आपका पहला निर्देशांक, इसका नाम है अस्सी कामा शून्य। आगे समझ में ना। उसके बाद दूसरा है सत्तर कामा बीस, सत्तर कामा बीस, तो यहाँ पर सत्तर आपका क्या है, यक्स है और y क्या है, बीस है। तो पहले यक्स चलेंगे, हमेशा ध्यान रहे पहले यक्स ही चलेंगे। तो सत्तर यक्स बराबर सत्तर, चलिए सत्तर पे चलिए, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर। देखिए यक्स पर हमने सत्तर चला, अब हमसे y बराबर करा बीस, तो यहीं से चलना है, तो सत्तर पे पहुंचे, यहीं से बीस चलिए, दस और बीस, ये बिंदु आ गया। समझ में आया ना? ये ऐसे ऐसे करेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा। देखिए ये बिंदु मिल गया, इसका निर्देशांक सत्तर कामा कितना है, बीस है, हो गया ना। अब इन दोनों बिंदुओं से हमें क्या खींचना है, एक सरल रेखा खींचना, एक सीधी रेखा खींचना है। तो चलिए एक सरल रेखा खींच दिया जाए, ये और ऊपर ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका हो गया सरल रेखा हो गया, क्या हो गया, सरल रेखा हो गया एक इस, है ना। तो सरल रेखा, इसका नाम एल वन हो गया, क्या हो गया, एल वन हो गया। अब इसी प्रकार हम क्या करेंगे, जो समीकरण दो का टेबल बना है उस समीकरण दो का टेबल प्रयोग करेंगे। देखिए समीकरण दो का टेबल यह है, इसमें है पहले x बराबर सत्तर है, फिर y बराबर दस है, तो फिर देखिए इसमें भी है x बराबर सत्तर, चलिए सत्तर पे चलिए, ए दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर पे चलें, लेकिन y का मान कितना करा, दस कह रहा है, तो यहीं से दस पे चलेंगे, तो ये हो गया आपका, तो इसका निर्देशांक कितना हो गया, सत्तर कामा दस हो गया। क्लियर हो गया। इसी प्रकार अब हम साठ कामा कितना है, तीस है, तो x बराबर साठ, दस बीस तीस चालीस पचास साठ हो गया। उसके बाद साठ हो गया, तो देखिए x बराबर साठ है तो दस बीस तीस चालीस पचास साठ हो गया, और y बराबर तीस है तो यहीं से तीस उठिए, दस बीस और कितना हो गया, तीस हो गया। ये हो गया आपका सत्तर कामा ओहो, कितना दिया है, गलत हो गया, सत्तर कामा दस हो गया, सत्तर कामा दस हो गया। उसके बाद साठ कामा तीस है ना, हाँ साठ ए है, साठ कामा ये तीस हो गया, साठ कामा तीस, तो यहाँ लिखेंगे साठ कामा तीस, तो ये बिंदु मिल गया। अब इन दोनों बिंदुओं को हम क्या करेंगे, आपस में मिलाएंगे। इन दोनों बिंदुओं को क्या करेंगे, मिलाएंगे। तो मिलाएंगे कहीं ना कहीं तो कटवे करेगा, तो इन दोनों बिंदुओं को हम जा रहे हैं मिलाने, तो देखिए दोनों बिंदु मिलेंगे कहीं ना कहीं तो कटवे करेंगे, है ना। तो या तो कटेंगे या तो ये दोनों समांतर होंगे। तो देखिए यहाँ पर दो बिंदु है, ये एकदम सीध पे समांतर आ रहा है, ये देखिए ये एल वन था तो ये कौन सा रेखा है, एल टू है। तो ये दोनों रेखा कैसे बने, समांतर बने, है ना, कैसे बने, समांतर बने। तो यहाँ लिखेंगे समांतर, क्या लिखेंगे, समांतर, जो एक दूसरे को परिच्छेद नहीं कर रहे हैं, है ना। देखिए एल वन था ये और ये क्या था, एल टू था। तो एल वन और एल टू इन दोनों समीकरणों का जो निर्देशांक बना था, उन दोनों निर्देशांकों से जब मैंने सरल रेखा खींचा तो सरल रेखा से पता चला कि ये दोनों के दोनों क्या हैं, समांतर हैं, पैरेलल हैं, एक दूसरे को कटेंगे नहीं। तो इस प्रकार हमने क्या किया, ज्यामितीय रूप में भी क्या किया, प्रदर्शित कर दिया। समझ में आ गया ना। तो समीकरण एक और समीकरण दो से ज्यामितीय रूप कैसा बना, तो आप कहेंगे समांतर बना। ठीक, क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं सवाल नंबर तीन पर। अब देखिए सवाल नंबर तीन क्या कह रहा है, पांच पेंसिल तथा सात कलम का कुल मूल्य पचास रुपया है, जबकि सात पेंसिलों तथा पांच कलमें का कुल मूल्य छियालीस रुपया है। तो युगपत समीकरण का निर्माण करके एक पेंसिल व एक कलम का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमसे पेंसिल का मूल्य और कलम का मूल्य भी पूछा है। तो सबसे पहले तो हमें समीकरण का क्या करना है, निर्माण करना। हमसे कह रहा है युगपत समीकरण का निर्माण करना है। तो ये तो शाब्दिक प्रश्न है, इस शाब्दिक प्रश्न से कैसे समीकरण बनाना है चलिए हम लोग सीखते हैं। तो यहाँ पहले क्या लिखा है, पांच पेंसिल लिखा है। कितना लिखा है, पांच पेंसिल। तो आप ऐसे लिख दीजिए, पांच पेंसिल लिख दीजिए, हो गया। कितना कलम है, सात कलम लिख दीजिए, सात कलम।
ये दोनों मिलके कितने रुपए में है? पचास रुपए में है। तो पाँच पेंसिल और सात कलम दोनों मिलकर है तो मिलने का मतलब प्लस हो गया। तो पाँच पेंसिल प्लस सात कलम बराबर कितने रुपए में है? पचास रुपए में है। कितने रुपए में है? पचास। क्लियर हो गया। लेकिन यह आपका समीकरण बना नहीं है। क्यों? क्योंकि समीकरण युगपत समीकरण के निर्माण में मुझे दो चर की सहायता लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए पाँच हो गया। पेंसिल को मान लीजिए यक्स और कलम को मान लीजिए वाई, तो पाँच यक्स प्लस सात वाई बराबर कितना हो गया? पचास हो गया। तो ये बन गया समीकरण नंबर आपका एक बन गया। आ गया ना समझ में? इसी प्रकार आगे करा जबकि सात पेंसिलों, कितने पेंसिलों की बात कर रहा है? सात, यहाँ पर ऐसे अलग कर दीजिए। कितना पेंसिल कह रहा है? सात पेंसिल, पाँच कलम, लीजिए पाँच कलम हो गया। कितने में? छियालीस रुपए में। तो सात पेंसिल और पाँच कलम मिला के छियालीस रुपए में है, तो प्लस बराबर छियालीस। लेकिन क्या ये समीकरण बना? नहीं बना। तो यहाँ पर सात हो जाएगा। पेंसिल को आपने क्या माना है? यक्स, तो यहाँ हो गया यक्स प्लस पाँच, कलम को क्या माना है? वाई, तो हो गया सात यक्स प्लस पाँच वाई बराबर कितना हो गया? छियालीस हो गया। ये बन गया समीकरण नंबर दो। हाँ, आप लोग लगाना चाहते तो पहले से मान सकते कि माना पेंसिल बराबर यक्स और कलम बराबर वाई, तब भी सही है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि माना पेंसिल का मूल्य बराबर यक्स रुपया और कलम का मूल्य बराबर वाई रुपया, तब भी सही है। और जैसे मैं बताया ये भी आपका सही है। यहाँ तक आ गया ना। अच्छा, समीकरण आपने बना दिया, लिखा था युगपत समीकरण का निर्माण, तो युगपत समीकरण का निर्माण हो गया। अब इस निर्माण के बाद हमें एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य बताना है। तो देखिए एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य हम चार विधि हमारे पास है, चारों विधियों में से कोई भी लगा सकते हैं, लेकिन हमें ज्यामितीय रूप से बताना, किस रूप से बताना है? ज्यामितीय रूप से। तो देखिए ज्यामितीय रूप से हम कैसे हल करते हैं, ध्यान से देखते चलिएगा। चलिए, किस रूप में हमने बोला है? ज्यामिति, ज्यामिति रूप। तो देखिए ज्यामितीय रूप में कैसे हल किया जाता है। ये जो समीकरण है, इस समीकरण में या तो x का वैल्यू निकालो या तो y का निकालो। तो हम पहले समीकरण को उतार लेते हैं। तो पाँच यक्स प्लस सात वाई बराबर पचास, तो यहाँ हो जाएगा आपका पाँच यक्स बराबर पचास प्लस सात इधर आएगा तो बनेगा माइनस सात वाई, और फिर हो जाएगा यक्स बराबर पचास माइनस सात वाई बटे कितना हो गया? पाँच हो गया। यहाँ तक आगे समझ में, यक्स का वैल्यू निकाल लिया गया। अब इसके बाद हम यहाँ पर क्या बनाएँगे, आपको पता ही होगा, यहाँ पर हम टेबल बनाएँगे। क्या बनाएँगे? टेबल बनाएँगे।
ये बन गया आपका टेबल, हो गया ना। अब इस टेबल में हम मान रखेंगे x और क्या है, y है, और y के जगह पर मान रखेंगे तो x का वैल्यू निकल कर आएगा। तो हम आपको समझाएँ हैं बार बार कि हमें ऐसा मान रखना है जो कटने पे दशमलव और बटे में ना आए, पूर्णांक में आए। तो यहाँ y की जगह पर क्या मान रखा जाए, बोलिए जल्दी से। तो यहाँ y की जगह पर अगर हम रख दें, यानी ऐसा मान रखो जो पाँच से कट भी जाए, पाँच से क्या हो, कट भी जाए। तो देखिए हम रखने जा रहा हूँ, आप अच्छे से देखिएगा। हम यहाँ पर एक सादा पेज ले लिए, इस सादा पेज पर देखिए हम हल करते चल रहे हैं। X बराबर है पचास माइनस सात, y की जगह पर यदि आप पाँच रख दो, है ना, तो x बराबर पचास माइनस सात पचे पैंतीस बटे पाँच, तो यहाँ x बराबर पचास में से पैंतीस गया, आया पंद्रह बटे पाँच, कट के कितना आया, तीन आया। तो यहाँ पर देखिए आपने y के जगह पर क्या रखा, पाँच रखा, तो x का वैल्यू कितना आया, तीन आया। तो बस कुछ नहीं करना, यहाँ रख दीजिए। आपने y की जगह पर कितना रखा था, पाँच, तो x का वैल्यू कितना आया, तीन आया। आ गया ना समझ में। इसी प्रकार आप कोई और मान रखिए जिससे कटकर आपका आराम से मान निकल कर चला आए। तो अब हम रखना चाह रहे हैं इसमें माइनस भी रख सकते हो आप, प्लस भी रख सकते हो। अभी तो पहले कोशिश कीजिए कि प्लस में कौन सा अंक रखा जाए। तो यहाँ प्लस में अगर हम छः रखेंगे तब भी नहीं कटेगा, सात रखेंगे तब भी नहीं कटेगा, आठ रखेंगे तब भी नहीं कटेगा। तो आठ रखेंगे तो माइनस में होता जा रहा है, माइनस में होता जा रहा है तो भी नहीं कटेगा। नौ रखते हैं तो नौ सत्ते तिरसठ तब भी नहीं कटेगा। दस अगर रख दिया जाए तो, तो देखिए यक्स बराबर पचास माइनस सात गुणे दस बटे पाँच, तो हो जाएगा पचास माइनस दस सत्ते सत्तर बटे पाँच। तो यहाँ पचास माइनस सत्तर है तो आएगा घट के माइनस बीस बटे पाँच, कट के आया माइनस चार। तो आपने क्या रखा, आपने y के जगह पर दस रखा तो x का वैल्यू आया माइनस चार। आ गया ना समझ में। इस तरह आपका टेबल हो गया तैयार, समीकरण एक का टेबल तैयार। अब हम चलते हैं समीकरण नंबर दो का टेबल बनाने। तो यहाँ पर भी ज्यामिति रूप में करना है, तो सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस दिया है, तो या तो एक्स का वैल्यू निकालो या तो वाई, तो इसमें भी एक्स का वैल्यू निकाल लो। क्या करना है, सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस है ये है, तो इसमें सात एक्स बराबर छियालीस, ये प्लस पाँच वाई इधर जाएगा तो बनेगा माइनस पाँच वाई, तो यहाँ हो जाएगा सात एक्स सॉरी, अब यहाँ पर आपका यक्स हुआ तो यक्स बराबर मिला छियालीस माइनस पाँच वाई बटे सात हो गया, नील गया ना। अब इसके बाद आप क्या करेंगे, टेबल बनाएँगे। क्या बनाएँगे, टेबल। चलिए टेबल बनाया जाए, ये सारणी बना लिया जाए। तो सारणी बनाया जाएगा इस प्रकार। अब एक में आप यक्स रखिए और एक में वाई रखिए। तो यहाँ यक्स है और वाई है, तो वाई की जगह पे मान रखें तो यक्स का निकल कर आया। तो आप ऐसा मान रखो जो कटने के बाद आपका पूर्णांक में ही आए, चाहे वह माइनस में आए चाहे आपका प्लस में आए। तो अगर हम y की जगह पर यहाँ पर अगर माइनस टू रखते हैं, कितना रखते हैं, माइनस टू, तो आ जाएगा कितना, हल किया जाए। देखिए छियालीस माइनस पाँच गुणे माइनस टू बटे सात, तो छियालीस माइनस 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 प्लस हो जाएगा पाँच दूना दस बटे सात, तो हो जाएगा यहाँ पर आपका कितना, नहीं कट रहा है। तो इस तरह से आप y की जगह पर नहीं हो गया तो पाँच दूना दस, तो छिहत्तर बटे सात कट नहीं रहा है। आप दूसरा मान रखो, दूसरा मान क्या चेक किया जाए। अब तीन रखेंगे तब भी नहीं आएगा, कटेगा। तीन रखेंगे तो पाँच या पंद्रह, तब भी नहीं कट रहा है। और चलिए देखा जाए छियालीस और पाँच या पंद्रह, इकतीस नहीं कटेगा। उसके बाद चार रखिए तब भी नहीं कटेगा। छब्बीस, पाँच छः सात ऐसे रखते चले जाइए। अगर हम यहाँ पर y की जगह पर बारह रखें देखें तो हो जाएगा छियालीस माइनस पाँच गुणे बारह बटे सात, तो छियालीस माइनस बारह पंजे साठ बटे सात, तो इसको घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, ये दस में से छः गया चार आएगा, कितना आएगा, चार आएगा। सात नवा चौवन, नौ सते तिरसठ, ये भी नहीं कटेगा। चलिए थोड़ा सा वो गलती हो रहा था, अब फिर से मान देखिए यहाँ पर x बराबर छियालीस माइनस पाँच गुणे, यहाँ पर अगर हम y की जगह पर माइनस टू रखते हैं तो यहाँ पर आपका हल होने के बाद क्या निकल के आएगा, छियालीस माइनस माइनस बनेगा प्लस पाँच दूना दस बटे सात, तो x बराबर छियालीस दस होगा छप्पन बटे सात, तो सात अठे कितना होगा छप्पन, x का वैल्यू कितना आया आठ, क्या रखने पे माइनस टू, तो y की जगह माइनस टू रखेंगे तो x का वैल्यू आएगा आठ, आ गया ना। इसी तरह y के जगह पर यदि हम बारह रखते हैं, क्या रखते हैं बारह, तो देखिए छियालीस माइनस पाँच गुणे बारह बटे सात, तो x बराबर छियालीस माइनस बारह पंजे साठ बटे सात, अगर x बराबर साठ में से छियालीस घटेगा तो कितना आपका आएगा? तो आपका आएगा यहाँ घटा लिए साठ में से छियालीस को तो आएगा चार, चौदह आएगा, माइनस चौदह आएगा बटे सात, काटेंगे तो माइनस टू आएगा, कितना आएगा? माइनस टू आया, तो यहाँ माइनस टू आया। इस तरह हमने क्या किया, समीकरण एक और दो का दोनों का टेबल तैयार कर लिया। इन दोनों टेबलों को अब हमें क्या करना है, ग्राफी विधि से हल करके बताना है कलम का और पेंसिल का मूल्य। अब हम समीकरण के द्वारा जो ये टेबल बनाया इस टेबल को ग्राफ पेपर पर दर्शाएँगे। ग्राफ पेपर पर मैंने पहले से क्या किया, खींच रखा था एक वाई अक्ष और एक एक्स अक्ष। इस पर देखिए हमने एक खाना में दो पॉइंट डाला है, एक और दो, मतलब आधा, यानी जो आधा खाना है वो एक, फिर उसके बाद फिर आधा हुआ दो, फिर आधा तीन। इस तरह से हमने बारह तक तेरह तक लेगा, ऊपर प्लस में, नीचे माइनस में, दाहिने तरफ प्लस में, बाएँ तरफ माइनस में हो गया। ठीक, क्लियर हो गया। अब इस निर्देशांक के अनुसार चलना है। X बराबर तीन और y बराबर कितना दिया, पाँच। तो यहाँ x का वैल्यू तीन है, y का मान कितना है, पाँच है। तो पहले चलिए x बराबर तीन पे चलें, तीन हो गया, y बराबर पाँच पे चलिए। तो यहाँ से अगर हम पटरी रख कर देखें तो यहाँ x का वैल्यू जब तीन यहाँ पर मिला है तो इसके बाद पाँच पे y चलना है। तो देखिए यहाँ पर y जो है यहाँ पर ऐसे सीधे ले चलेंगे आप, ये हो गया तीन नंबर, और पाँच यहाँ पर देखिए ध्यान से ए हो गया। तो इस बिंदु का निर्देशांक कितना आया, इस बिंदु का निर्देशांक आया तीन कामा पाँच आ गया। क्लियर हो गया। इसी प्रकार माइनस चार कामा कितना दिया है, दस दिया। तो ये देखिए माइनस चार, यक्स का वैल्यू कितना है, माइनस चार में है, तो यक्स का मान इधर प्लस होता है इधर माइनस, तो यक्स का मान यहाँ देखिए माइनस चार हो गया। लेकिन y का मान कितना है, दस, तो y का मान प्लस में तो प्लस ऊपर चलेगा। तो पहले यहाँ से माइनस चार पे चले हैं, फिर y का मान कितना है, दस है। तो चलिए हमने चार पे पटरी रखा और कहाँ चलना है, दस पे चलना है। तो दस यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, ये हो गया आपका इस बिंदु का निर्देशांक हो गया माइनस चार कामा दस हो गया। क्लियर हो गया ना। तो इस सारणी का दो मान था, दो निर्देशांक, दोनों निर्देशांकों को मैंने यहाँ पर बिंदु के द्वारा दर्शा दिया। अब इन दोनों बिंदुओं से हमें क्या खींचना है, रेखा खींचना। क्या खींचना है, रेखा। चलिए खींचा जाए इन दोनों बिंदुओं से रेखा।
इन दोनों बिंदुओं से ऐसे हमने क्या खींच दिया, रेखा खींच दिया। ठीक, क्लियर हो गया ना। इसका नाम डाल दीजिए एल वन, क्योंकि ये समीकरण एक का है रेखा। अब इसी प्रकार आप समीकरण दो का, समीकरण दो, इसमें दिया x बराबर आठ और y बराबर माइनस टू, तो x बराबर आठ तो प्लस में है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ इस पे आ गया। लेकिन y का वैल्यू देखिए माइनस टू दिया है, तो y का वैल्यू ऊपर प्लस होता है, माइनस टू नीचे होता है। तो हम जब आठ पे चले हैं तो देखिए यहाँ पर माइनस टू यही है, ये यहाँ पर आ गया, ए बिंदु हो गया। तो पहले x चले हैं आठ पे और आठ से फिर नीचे चले हैं माइनस टू, तो ए बिंदु मिला, तो यहाँ लिखेंगे आठ कामा माइनस टू हो गया। क्लियर। दूसरा दिया माइनस टू कामा बारह, तो x का मान माइनस टू है, तो देखिए x का मान माइनस टू इधर है और y का मान बारह देखिए ऊपर है, तो चलिए यहाँ पर ऊपर की तरफ चलते हैं, तो माइनस टू यहाँ पर मिल गया, तो बारह यहाँ पर है, यही है, हो गया ना। तो ये हो गया आपका बारह, तो यहाँ पर ये हो गया, तो इसका निर्देशांक आपका हो गया माइनस टू कामा बारह हो गया। क्लियर हो गया ना। अब इन दोनों बिंदुओं को मिलाना है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर है, इन दोनों बिंदुओं को मिला दिया जाए, इन दोनों बिंदुओं को क्या किया जाए, मिला दिया जाए। इसको अलग पेन से दर्शा देते हैं ताकि स्पष्ट हो। देखिए मिल गया, मिला ना। अब यहाँ पर जब हमने खींचा तो यहाँ पर जो एल वन रेखा था ये हो गया एल टू, तो एल वन और एल टू को जब खींचा तो ये दोनों एक दूसरे को देखो काटा है कि नहीं काटा है, तो एक दूसरे पर यह परिच्छेद किए हैं। क्या किए हैं, प्रतिच्छेद किए, प्रति छेद कर दिए। जहाँ एक रेखा दूसरे रेखा को आपस में काटता है उसको बोलते हैं परिच्छेद रेखा। और परिच्छेद रेखा में हमसे पूछा था इस सवाल में कि पेंसिल और कलम का मूल्य बताइए, तो यहाँ पर देखिए जहाँ कटा तो कटने के बाद क्या आया, कटान बिंदु, कटान बिंदु क्या निकल के आया आपका, तीन कामा पाँच। तो पहला वाला जो मान है ये है एक्स और दूसरा वाला मान क्या है वाई। तो आपने सवाल में क्या मान रखा था, सवाल में ध्यान दीजिएगा, सवाल में आपने माना था, ध्यान दीजिए यहाँ पर है, यहाँ पर देखिए पेंसिल बराबर क्या माने है एक्स और कलम का क्या मान है वाई। तो पेंसिल का एक्स माने है ना, तो यहाँ पर देखिए एक्स का मान यानी पेंसिल का मूल्य कितना निकल के आया, एक्स जो है ये आपका पेंसिल हो गया और वाई क्या होगा, ए हो गया आपका कलम हो गया। क्या हो गया, कलम। तो आपसे पूछा था, देखिए यहाँ पर ध्यान से पूछा, एक पेंसिल व एक कलम का मूल्य बताइए। तो एक पेंसिल व एक कलम का मूल्य, तो यहाँ पर एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य कितना आया, तीन रुपया आया। कितना आया, तीन आया। तो पेंसिल का मूल्य हो गया तीन रुपया और कलम का मूल्य हो गया पाँच रुपया। इस तरह हमने क्या किया, आपको इस वीडियो में तीनों प्रकार के ग्राफ को मैंने क्या किया, शाब्दिक प्रश्न के समस्याओं को हल करके बता दिया है ना। तो तीनों सवालों में अलग अलग काटा, पहले में काटा था संपाती, दूसरे में काटा था आपका समांतर और तीसरे में आपका काटा परिच्छेद, है ना। तो आई होप आपको अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।